किसान मोर्चा के अध्यक्ष के तौर पर आज भागिरत चोहदरी लोग सबासांसद अजमेर आज पद्भार ग्रेंड करेंगे और इस ठीक कल प्रधान मंत्री सीकर में आने वाले हैं खासकर जाट लैंड में चुनावी शंकनाद के तौर पर इसको देखा जा रहा है चोहदरी साब किसान तो फसल खेतों में उगाता है आप बीजेपी के लिए वोट उगाने की तेजारी में है देखें इंदुस्तान में सबसे कोई दुकी वर्ग है तो किसान वर्ग है किसान क कोई जाती नहीं होती है जो गाव में रहता वो सब किसान है जिसके नाम खेती है वो सहर में रहता वो भी किसान है जब तक किसान के घर में समर्दी नहीं आएगी तब तक इस इंदुस्तान का विकास होनी सकता है हम सब सोबागे साली है कि हमारे देश के पहले परदान मंतर और उना ने फसल भीमा योजना लागू करी और उसके बाद जदी किसानों की कोई खुशाली के लिए जदी किसी ने काम किया है वो नरेंदवाई मोधी जी ने किया है किसान को अंतलाता मान कर किसान इस देश का अपको पता है कोरोना काल में भीसन ये करोना काल आया था इस तरह की भावारी आइ थी उसको बचाने का काम किया तो इंद्थान के अंदाता किसान न न किया और मोधी जी ने 80 क्रोड़ी से भी जजदा जनता को मुँप्त लिए अनाजदेव का काम किया तो नरेंदवाई मोधी जी ने तो तबpower की किसान की के रूपे हैं आज 11 क्रोड से भी ज्यादा किसानों को जो किसान समान निति के रूपे दिया जा रहा है यह बहुत वड़ी कुछाली की बात है मैं MRP की बात करूं मैं MRP की बात करूं आज किसान को अंतला अता मानकर नरेंद भाई मोधी जी ने जो नो साल में काम किया आप दो बार प्रदेश में विधायक रहे हैं आपने जन्रता की सेवा की आपके लोगों की उमीदें हैं कि आप विधान सभा में भी अपनी उपस्तिती अगली बार दर्श करें तो क्या आप इस इस मूर्ट से भी हैं देखे भारती जन्ता पार्टी ने मुझे दो दबे वि और जो परदेश का नेतों तो है जो भी काम कहेगा एक चोटे से कारकरता के रूप में वह हम काम करेंगे हम पद के भूके नहीं है हम भारती जन्ता पार्टी ये पार्टी है जो पहले भारत माता को परम वेभापा पहुचाना चाहती है भारती जन्ता पार्टी है जो कि लोगों में क्या उत्साह है या किस तरह की उमीदे हैं बीजेपी को लेकर देखें पहले तुमें यहां वर्तमान कांग्रेज सरकार की बात करूँ 2018 में राउल गांदीजी आये थे और उन्होंने कह था कि यदि हमारी सरकार आगी उन्होंने तस्त किंती भोली थी कि दस दिन पूरे होते ही इस दराजस्तान के अंधा था किसान भायों का संपूर करजा माप कर देंगे फिर उन्होंने कहा नोजवानों को साड़े तीन हजार रुपे मैंने बेरोजियरी बता देंगे फिर उन्होंने कहा यदि हमारी सरकार आ गई एक नहीं पैसा बिजली का दाम भी बढ़ाएंगे जब कि इसका उलता किया है यह कांगरेस की सरकार किसानुको परबाद कर रही पे तुलीवी है आज किसान ठाका सा महसूस कर रहा है आज यहां का नोजवान तो मैं तो खहला हूँ किसान का बेटा मज़ूर का बेटा मद्यम्वर का बेटा जो गाउ का जो बेटे बेटिया है वो परिक्षा देती है और उन्नीस वार पेपर लीक हो जाता है वो छेवर बेच के चमीन बेच के उन पर चुको अपने पेरुपे खड़ा कर लिए अपने लाठी का सारा बनाने की कोशिद करते हैं ऐसे समय में ये रास्तान की सरकार पूरे नोजव भारी भामाँ से बनाने के लिए आतूरे तो साफतोर पर किन सरकार की उपलब दिया खासकर किसानों को लेकर और राजिस्तान सरकार की विफलताओं को गिनानी की तैयारी में है किसान मोर्चा भागिरा चौदरी की नेत्रितिमें अब देखने की बात होगी कि इनके बाती के साथ देविंद्र सिंग भारत एक्सपेस जैपूर